आज हम बात करेंगे कि CPT और dest किन किन पोस्ट के लिए नेसेसरी होता है, यानी कि कौन सी पोस्ट पाने के लिए आपको CPT देना जरूरी है। इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखना और एंड तक देखना, क्योंकि हो सकता है जो आपकी ड्रीम पोस्ट है, जो पोस्ट आपको चाहिए, उसी के लिए CPT देना जरूरी है और आपको इस बारे में पता ही ना हो। तो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि CPT यानी कि computer proficiency test और dest दोनों में क्या डिफरेंस होता है, दोनों में क्या क्या चीज़ें होती हैं, क्या सिलेबस होता है, क्या exam pattern होता है, कैसे मार्किंग होती है, मतलब ए टू जेड सारी डिटेल्स पता होनी चाहिए। तो भाई ये डिटेल्स आपको कैसे पता चलेंगी, इन सब के लिए ऑलरेडी मैंने एक वीडियो बना रखी है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और वो सब अगर आप देखना चाहो तो आप मेरी प्लेलिस्ट में CPT एंड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नाम की प्लेलिस्ट है, वहां पर जाकर देख सकते हो। उन पोस्ट के नाम बताने से पहले आपको एक दो और ज़रूरी चीज़ें बता देता हूँ। देखो भाई, यहाँ तक आप पहुँचे हो यानी कि आपने CPT देना है तो आप बहुत मेहनत करके पहुँचे हो और बहुत सारे स्टेजेस पार करके पहुँचे हो। तो यहाँ पर कोई भी छोटी सी गलती आपको अपनी ड्रीम पोस्ट से दूर कर सकती है, तो आपको कोई भी गलती नहीं करनी और हर चीज़ का बहुत ध्यान रखना है। तो क्या क्या ध्यान रखना है, देखो सबसे पहले तो ध्यान रखना है कि जो CPT और dest होता है बहुत ही बेसिक होता है। मेरी वीडियो में जाकर देख लेना क्या क्या होता है, कैसे कैसे होता है, और उसकी तैयारी कर देना। उसके बारे में मैंने सब कुछ बता रखा है कि तैयारी भी आप कहाँ से कर सकते हो। आप हफ्ते दस दिन में कर सकते हो इसकी तैयारी और आराम से आपका क्लियर हो जाएगा दस दिन की पढ़ाई से। अब उसके बाद आपको क्या करना है, जब आप अपना पोस्ट प्रेफरेंस भरोगे ना तो ये गलती मत करना कि जो पोस्ट भरते हैं ना सारी ही CPT वाली पोस्ट भर देते हैं। तो भाई अगर आपने मान लो सारी ही वो पोस्ट भर दी जो CPT चाहिए जिनके लिए, और अगर किसी कारणवश आपका CPT क्लियर नहीं हो पाया तो आपको कोई भी पोस्ट नहीं मिलेगी, यानी कि आपकी जो आप यहाँ तक आपने मेहनत करी सारी मेहनत आपकी बर्बाद हो जाएगी, सारी मेहनत वेस्ट हो जाएगी। तो जब पोस्ट भरो तो आपकी ड्रीम पोस्ट अगर CPT वाली हो तो आप सबसे पहले उसी को भरो और आप CPT क्लियर कर भी लोगे, लेकिन अगर किसी कारण में CPT क्लियर नहीं हो पाता तो ऐसी भी पोस्ट जरूर भरना पोस्ट प्रेफरेंस में जिनमें CPT की जरूरत नहीं है, ताकि अगर आपको CPT वाली पोस्ट नहीं मिले तो आपको नॉन CPT वाली पोस्ट मिल जाए। अब एक और जो कॉमन डाउट लोगों का रहता है वो रहता है कि अगर हम CPT देने गए ही नहीं, हमने CPT स्किप कर दिया तो क्या होगा? कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको वो पोस्ट चाहिए जिसमें CPT जरूरी नहीं है तो आप मत जाओ CPT देने, कोई दिक्कत नहीं, आपको वो पोस्ट मिल जाएगी जिसमें CPT देना जरूरी नहीं है। लेकिन अगर ड्रीम पोस्ट ही ऐसी है जिसमें जरूरी है तो आपको देना भी पड़ेगा और क्लियर भी करना पड़ेगा। चलो अब इसके बाद नेक्स्ट अपनी इंपॉर्टेंट बात जो मेन मुद्दा है उस पर चलते हैं। अपना मेन मुद्दा है कि CPT कौन सी कौन सी पोस्ट के लिए जरूरी है। तो देखो भाई कौन सी कौन सी पोस्ट के लिए जरूरी है। एक्साइज इंस्पेक्टर के लिए जरूरी है, प्रिवेंटिव ऑफिसर के लिए जरूरी है, एग्जामिनर के लिए जरूरी है, ASO in ministry of external affair के लिए जरूरी है, एएसओ इन सीएसएस के लिए जरूरी है, एएसओ इन एएफएचक्यू यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के लिए जरूरी है, assistant in ministry of mines के लिए जरूरी है। ये सब तो CPT वाली पोस्ट थी। अगर CPT क्लियर नहीं कर पाए तो ये पोस्ट नहीं मिलेगी, और अगर आपने कोई भरी होगी पोस्ट प्रेफरेंस में जो इसमें CPT नहीं चाहिए वो मिल जाएगी।
अब बात करते हैं dest की, कौन सी कौन सी पोस्ट के लिए dest जरूरी है। टीए इन इनकम टैक्स यानी कि tax assistant in income tax और टीए इन जीएसटी, इन दो पोस्ट के लिए dest जरूरी है। भाई मेरी वो वाली वीडियो जरूर देख लेना जिसमें मैंने dest और cpt का डिफरेंस और exam pattern सिलेबस वगैरह सब कुछ बता रखा है। जब लोग पोस्ट प्रेफरेंस भरते हैं ना, उनको बहुत सी पोस्ट के बारे में तो पता ही नहीं होता। उन्होंने कुछ बेसिक बेसिक पोस्ट तो सुनी होती हैं जो ज्यादा फेमस हैं और जो कॉमन पोस्ट हैं, लेकिन बहुत सी ऐसी पोस्ट है जिनके बारे में सुना ही नहीं होता कभी। तो आपको पोस्ट प्रेफरेंस भरने से पहले उन सारी पोस्ट के बारे में जरूर पता होना चाहिए। एटलीस्ट नाम तो सारी पोस्ट के पता होना चाहिए कि भाई कौन सी पोस्ट है, उस पोस्ट में क्या होगा, कितना ग्रेड पे है, ये सारी डिटेल्स पता होनी चाहिए। तो वो सब आपको कैसे पता चलेंगी, उसके लिए मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखी है, वो आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएगी। और अगर आप ऐसी कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो देखना चाहो तो आप मेरे प्लेलिस्ट सेक्शन में स्ट्रेटजी एंड टिप्स नाम की एक प्लेलिस्ट है, उसमें जाकर देख सकते हो। बाकी ये वाली वीडियो तो मैं ऊपर आई बटन में डाल ही दूंगा, वहां जाकर देख लेना। आपको जितनी भी पोस्ट होती है ना SSC cgl में, सारी पोस्ट के बारे में पता चल जाएगा, ग्रेड पे वगैरह, कलर ब्लाइंडनेस, cpt dest, हर चीज पता चल जाएगा उसमें। तो चलो फिर मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में। कमेंट करके जरूर बताना कि अगली वीडियो आपको किस टॉपिक पर चाहिए। और जिन लोगों ने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो लोग फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर दो और कमेंट जरूर करना कि अगली वीडियो किस पर चाहिए।